नमस्ते दोस्तों, जोहार, मैं Abhishek Chakraborty आप सभी का फिर से अपने यूट्यूब चैनल पर स्वागत करता हूं। दोस्तों आप सभी के डिमांड पर क्लास 12 का Geography यानी भूगोल विषय का मोस्ट इंपॉर्टेंट 40 MCQ टाइप क्वेश्चंस लेके आया हूं, जो कि जैक की तरफ से बार बार ये सवाल पूछे जाते हैं। तो चलिए दोस्तों बिना किसी तरीके के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। चैनल पर नया है तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि आगे के वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल पाए। तो दोस्तों बार बार आप लोग जो है चैनल को विजिट करते रहिएगा ताकि जो भी लेटेस्ट अपडेट है आपको वहां पर मिल जाए, ठीक है, नोटिफिकेशन जाए या नहीं जाए। आप लोग Telegram Channel को विजिट कर लीजिएगा क्योंकि सबसे पहले लेटेस्ट अपडेट वहीं पे मैं दिया करता हूं, ठीक है। तो चलिए दोस्तों देख लेते हैं पहला क्वेश्चन क्या दिया गया है कि पृथ्वी का आकार का संबंध निम्नलिखित में से किससे है। तो पृथ्वी का आकार का संबंध जो है निम्नलिखित में से किससे है दोस्तों, तो यहां पे आपका हो जाएगा भूआब होगा। क्या होगा दोस्तों? भूआब जो होगा करेक्ट आंसर होगा। देखिए हमारी पृथ्वी जो है पूर्ण रूप से गोलाकार नहीं है, ठीक है। यह उत्तरी तथा दक्षिणी ध्रुवों पर थोड़ी सी चपटी तथा मध्य में थोड़ी उभरी हुई है। इसका आकार जो है, इसका आकार का संबंध किससे? भूआब से है, ठीक है। अगर सिंपल में बोले तो ऐसी आकृति जो किनारे से चपटी हो और बीच में उभरी हुई हो उसे भूआब कहते हैं और इंग्लिश में इसे जियोइड कहते हैं। याद रखिएगा कभी-कभी एग्जाम में आपको जियोइड भी दे देगा। क्या दे देगा? जियोइड भी दे देगा, ठीक है। तो इसी को जो है जियोइड जिसको कहते हैं उसी को हिंदी में कहते हैं भूआब कहते हैं, ठीक है, याद रखिएगा। तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर वन जो होगा करेक्ट आंसर हो जाएगा, भूआब करेक्ट होगा, इंग्लिश में इसे जियोइड कहते हैं, ठीक है। इसके बाद दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन देख सकते हैं क्या पूछा गया, भूगोल का उद्देश्य धरातल की प्रादेशिक या क्षेत्रीय विभिन्नता का वर्णन एवं व्याख्या है। तो यह कथन किसका है दोस्तों? तो याद रखिएगा यह कथन है आपका किसका है, यहाँ पे आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा option number two Richard Hudson जो है इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। देखिए भूगोल का उद्देश्य धरातल प्रादेशिक क्षेत्रीय विभिन्नता का वर्णन एवं व्याख्या करना है, यह कथन है रिचर्ड हडसन का कथन है, ठीक है। और एक स्टेटमेंट याद रखिएगा, उनसे संबंधित भी आप लोग का एनसीईआरटी बुक से सवाल पूछा जाता है कि भूगोल धरातल के विभिन्न भागों में कारणात्मक रूप से संबंधित तथ्यों की विभिन्नता का अध्ययन कराता है। यह अगर पूछा जाता तो आपका आंसर होता अल्फ्रेड हेटनर जो होगा आपका, ये तब करेक्ट आंसर होता। कारणात्मक पूछेगा तो आपका अल्फ्रेड हेटनर होगा, लेकिन यहां पे जो स्टेटमेंट पूछा गया है इसका करेक्ट आंसर होगा रिचर्ड हडसन जो होगा करेक्ट आंसर होगा। देखिए दोनों में ही जो धरातल वाला वर्ड आपको सुनने मिलेगा, इनका भी डेफिनेशन में मिलेगा परिभाषा में, इनका में भी, तो कंफ्यूज नहीं होना है। इनका स्टेटमेंट आप तो समझ लिए, लेकिन अल्फ्रेड जो है हेटनर वाला जो है याद रखिएगा इनका स्टेटमेंट क्या था कि भूगोल धरातल के विभिन्न भागों में कारणात्मक रूप से संबंधित तथ्यों में विभिन्नता का अध्ययन कराता है। तो कारणात्मक तथ्यों का बात करेगा तब होगा अल्फ्रेड हेटनर, तब करेक्ट होगा, ठीक है। इसके बाद दोस्तों क्वेश्चन नंबर थ्री देख सकते हैं क्या पूछा गया है, निम्नलिखित में से किस विद्वान ने भूगोल Geography शब्द का प्रयोग पहली बार किया था। तो दोस्तों याद रखिएगा भूगोल Geography शब्द का सर प्रयोग सर्वप्रथम ग्रीक विद्वान इराटोस्थनीज ने जो है किया था। कब किया था? 270 से एक सौ चौरानवे ईसा पूर्व में किया था। Geography शब्द ग्रीक भाषा के दो मूल शब्दों से मिलकर बना है, याद रखिएगा वो दो कौन सा शब्द है, जियो और एक है आपका ग्राफोस। क्या है दोस्तों? ग्राफोस, ठीक है। ये दो ग्रीक शब्दों से मिलकर बना है। ये जियो देख रहे हैं, इसका मतलब होता है पृथ्वी, और ग्राफोस का मतलब होता है वर्णन करना, ठीक है। इसका शाब्दिक अर्थ होता है दोस्तों पृथ्वी का वर्णन करना, अर्थात भूगोल पृथ्वी का अध्ययन कराता है, ठीक है। तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा इरेटोस्थनीज जो है यहाँ पे आपका करेक्ट आंसर होगा। ऑप्शन नंबर कहाँ है दोस्तों देख सकते हैं, यहाँ पे इरेटोस्थनीज जो है करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं दोस्तों। क्वेश्चन नंबर फोर पे क्या पूछा गया है? पृथ्वी की उत्पत्ति के संबंध में एक प्रारंभिक एवं लोकप्रिय मत ज्वारीय परिकल्पना किस विद्वान द्वारा दिया गया है? तो ज्वारीय परिकल्पना जो है दोस्तों याद रखिएगा, क्वेश्चन नंबर फोर का करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका यहाँ पे ऑप्शन जो देख रहे हैं यहाँ पे फोर का जो है दोस्तों यहाँ पे जेम्स जींस जो होगा यहाँ पे आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। देखिए सौरमंडल की उत्पत्ति के संबंध में ज्वारीय परिकल्पना का प्रतिपादन अंग्रेजी विद्वान जेम्स जींस ने 1919 में किया था। कब किया था? 1919 में किया था, ये याद रखिएगा। ज्वारीय परिकल्पना का बात करें दोस्तों तो इसमें जो है सौरमंडल के निर्माण सूर्य तथा अन्य तारे के सहयोग से हुआ, इसमें इन्होंने यह कहा था, ठीक है। प्रारंभ में सूर्य जो है एक गोला था, एक गैस का क्या था? गोला था। थोड़ा थोड़ा सा इसके बारे में बता देते हैं क्योंकि इसके अंदर से सवाल पूछा जाता है। प्रारंभ में जो है दोस्तों सूर्य क्या था? एक गैस का गोला था। सूर्य के साथ साथ ब्रह्मांड में एक दूसरा विशालकाय तारा भी इसके चारों ओर घूम रहा था, ठीक है। सूर्य अपनी जगह पर स्थिर था तथा यह अपनी जगह पर ही घूम रहा था। साथी तारा जो है दोस्तों कौन सा? एक साथी तारा था, इसके चारों तरफ जो मूव कर रहा था एक साथी तारा था, ठीक है। तो याद रखिएगा साथी तारा एक पथ के सहारे जो है किसी तरह से घूम रहा था, वह सूर्य के निकट आ रहा था। धीरे धीरे वो कहाँ आ रहा था दोस्तों? सूर्य के निकट आ रहा था। साथी तारा का आकार तथा आयतन में सूर्य से बहुत ज्यादा ये विशाल था। पास आते ही दोस्तों ज्वारीय शक्ति के द्वारा, कौन सा शक्ति के द्वारा? ज्वारीय शक्ति का प्रभाव के कारण जो है सूर्य के बाह्य भाग पर जो है इसका प्रभाव पड़ता है और इससे हमारे जो आज जो हम देख रहे हैं आठ ग्रह उसका निर्माण होता है, ठीक है। तो याद रखिएगा तारा के आकर्षण शक्ति के कारण जो है एक पदार्थ बाहर आ, निकल कर आता है, जिस जैसा दोस्तों उसका आकृति कैसा था? सिगार के जैसे आकृति था। कैसा आकृति का था दोस्तों? सिगार के जैसे आकृति का था, जिसे आज जो हम लोग उसे किस नाम से जानते हैं ये भी नोट कर लीजिएगा। इसे जो है क्या नाम दिया गया था? फिलामेंट। क्या नाम दिया गया था? फिलामेंट। तो इसका नाम दिया था जो सिगार जैसा आकृति जो निकला था सूर्य से, उसका नाम दिया था जेम्स जींस ने क्या? फिलामेंट नाम दिया था, ठीक है। और इस फिलामेंट का जो है विघटन हो गया और यह धीरे धीरे आठ ग्रह में विभक्त हो गया। ये जो है सूर्य से निकला हुआ जो फिलामेंट था धीरे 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 ये आठ ग्रहों में जो है आपका विभक्त हो गया, जिसे आज जो आप देख रहे हैं सौरमंडल के आठ ग्रह के रूप में आप देखते हैं, ठीक है। तो ये जो किसने बताया था आपका, ये जेम्स जींस के द्वारा ये सारी बातें बताई गई थी, ठीक है। तो यहाँ पे ये सारी बातें बताना जरूरी था क्योंकि फिलामेंट से संबंधित जो है आपका क्वेश्चन पूछा जाता है, ठीक है। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। समय काफी कम है और भी डिटेल से बहुत सारी जानकारी थी दोस्तों। चलिए कोई बात नहीं, क्लास 12 में Geography का एकदम डिटेल के साथ आप लोगों को बताया जाएगा, जैसे क्लास 12 में Geography का हर एक स्टूडेंट को तैयारी कराया गया था और 90% से अबव जो है हमारे चैनल के थ्रू से क्वेश्चंस भिड़े हुए हैं, ठीक है। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। क्या पूछा गया है कि आधुनिक समय में ब्रह्मांड की उत्पत्ति का संबंधी जो है सर्वमान्य सिद्धांत निम्नलिखित में से कौन से है? तो दोस्तों यहाँ पे सर्वमान्य सिद्धांत पूछा है, है ना। तो सर्वमान्य मतलब यूनिवर्सल टाइप का जो है क्वेश्चन में पूछा गया है। तो दोस्तों याद रखिएगा, आधुनिक समय में ब्रह्मांड की उत्पत्ति के सर्व, सर्वमान्य सिद्धांत जो है बिग बैंग सिद्धांत यानी बिग बैंग थ्योरी जाना जाता है। इससे जो है विस्तृत ब्रह्मांड की परिकल्पना यानी एक्सपेंडिंग यूनिवर्स हाइपोथेसिस भी कहा जाता है, नोट कर लीजिएगा। इसे जो हम लोग बिग बैंग थ्योरी को क्या कहते हैं, एक्सपेंडिंग यूनिवर्स हाइपोथेसिस कहते हैं, विस्तृत ब्रह्मांड परिकल्पना भी कहा जाता है। बेल्जियम के खगोल शास्त्री एवं पादरी जॉर्ज लेमेत्रे ने 18, कौन जो है दोस्तों, जॉर्ज लेमेत्रे ने जो है, याद रख लीजिएगा इसका नाम, बिग बैंग थ्योरी किसने दिया था, जॉर्ज लेमेत्रे, ठीक है, जॉर्ज आपका लेमेत्रे ने दिया था। नोट कर लीजिएगा इनका नाम दोस्तों, इनसे संबंधित क्वेश्चन पूछा जाएगा कि बिग बैंग थ्योरी का प्रतिपादन किसने किया था, तो जॉर्ज लेमेत्रे ने किया था अठारह सौ चौरानवे से अठारह सौ छियानवे के बीच में, ठीक है, इस सिद्धांत का प्रतिपादन किया था और इसे जो है सर्वमान्य सिद्धांत के रूप में जाना जाता है। आधुनिक समय में ब्रह्मांड की उत्पत्ति का सर्वमान्य सर्वमान्य सिद्धांत जो है बिग बैंग थ्योरी के रूप में जाना जाता है, जिसे जो एक्सपेंडिंग यूनिवर्स हाइपोथेसिस भी कहा जाता है। और इसे कौन दिया था, बेल्जियम के खगोल शास्त्री पादरी जॉर्ज लेमेत्रे ने दिया था, इसको याद रख लीजिएगा। तो दोस्तों यहाँ पे कौन सा करेक्ट आंसर हो जाएगा, फाइव का देख सकते हैं, बिग बैंग सिद्धांत जो है यूनिवर्सल जाना जाता है, इसका करेक्ट आंसर ये हो जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया, प्रकाश वर्ष क्या मापने की इकाई है? तो प्रकाश वर्ष जो है खगोलीय दूरी मापने की इकाई है, आप सभी जानते हैं। प्रकाश वर्ष दोस्तों दैट मींस लाइट ईयर, समय का नहीं वरन दूरी का माप है, याद रखिएगा ये समय का बात नहीं करता, ये दूरी का माप है। प्रकाश की गति तीन लाख जो है किलोमीटर है, आप सभी जानते हैं तीन लाख किलोमीटर प्रति सेकंड है। याद रखिएगा एक साल में प्रकाश जितनी दूरी तय करेगा वह एक प्रकाश वर्ष होगा। एक साल में प्रकाश जितनी दूरी तय करेगा वह एक प्रकाश वर्ष होगा, ठीक है, याद रखिएगा। और प्रकाश का गति क्या है दोस्तों, तीन लाख किलोमीटर प्रति सेकंड है, इसको भी आप लोग याद रखिएगा। और ये दूरी का नहीं, ये जो है आपका समय का बात नहीं करता है, ये दूरी का माप का बात करता है, ठीक है, इसको भी नोट कर लीजिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। वर्तमान में सौरमंडल में कितने ग्रह हैं? पहले तो हम लोग जो पढ़ते थे तो उस समय में नौ ग्रह थे, अभी जो एक ग्रह को हटा दिया गया उसे बोने ग्रुप में डाल दिया गया। अभी वर्तमान में आठ ग्रह है, आठ प्लेनेट्स है। क्या क्या है? बुध यानी मरकरी, शुक्र यानी वेनस, पृथ्वी यानी अर्थ, मंगल यानी मार्स, बृहस्पति यानी जुपिटर और शनि यानी सैटर्न, आपका अरुण यानी वेनस और हो गया आपका नेपच्यून यानी वरुण, ठीक है। आगे प्लूटो भी हुआ करता था, लेकिन वो जो है आपका बोने ग्रुप में डाल दिया गया, वो अभी जो है सौरमंडल का सदस्य नहीं है, ठीक है। इसको नोट कर लीजिएगा। आठ नंबर क्वेश्चन दोस्तों देख सकते हैं, भूतल पर वह बिंदु जो भूकंप के उद्गम के केंद्र के समीपतम होता है तो उसे क्या कहते हैं दोस्तों? एकदम इजी क्वेश्चन है, उसे कहते हैं अधिकेंद्र। उसे क्या कहते हैं? अधिकेंद्र कहते हैं। भूकंप के ठीक ऊपर पृथ्वी की सतह पर स्थित बिंदु को भूकंप का अधिकेंद्र कहा जाता है। इसे इंग्लिश में कहते हैं एपिक सेंटर कहते हैं। क्या कहते हैं? एपिक सेंटर कहते हैं। आप लोग पढ़े हुए हैं, ठीक है, तो याद रखिएगा इस चीज को। चलिए नौ नंबर में पूछा गया, सुनामी में सर्वाधिक क्षति किस क्षेत्र में होती है? तो सुनामी में सर्वाधिक क्षति जो है समुद्र के तटीय भाग के लोगों को होती है। आप जानते हैं जब भी सुनामी आती है भूकंप के अधिकेंद्र पर जो है आपका ज्यादा प्रभाव पड़ता है। धीरे धीरे जो है आपका ये जो टेक्टोनिक प्लेट्स है जो ये जो है वाइब्रेशन ये ऊपर की तरफ जाता है, धीरे धीरे ये इधर की तरफ फैलने लगता है। जब आप जो है कंकड़ को फेंकते हैं तालाब पे तो देखते हैं धीरे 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 वो फैलते जाता है। उसके बाद क्या होता है, जब कोई आगे की ओर जो सतह वाले एरिया आता है तो यहाँ पे ये धीरे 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 प्रेशर लगाना चालू करता है, और जब उसे आगे जाने के लिए जगह नहीं मिलता है तो ऊपर की ओर उफान मारना स्टार्ट कर देता है, जिससे क्या होता है दोस्तों, जो आगे की बस्तियां हैं वो समुद्र से जो पानी से वो डूब जाती है और एक प्रकार का सुनामी का लहर ले आती है, ठीक है। तो दोस्तों ये तो आप सभी जानते हैं, जब आप साइकिल या मोटरसाइकिल को मोटरसाइकिल को अगर कोई सत्तर की स्पीड से ले जा रहा है और अचानक ब्रेक लगाएगा तो ऑटोमेटिक है कि पीछे का पहिया उठेगा। तो इसी तरह से ये पूरे स्पीड से जाती है पानी और अचानक अगर कोई जो है आ, उससे जो जमीनी एरिया आ जाएगा, सतह आ जाएगा, वहां अगर जाके सटेगी तटीय वाले एरिया पे तो ऑफकोर्स है कि वो वाला पानी जो है उफान मारेगा और बाहर की ओर निकल जाएगा, ठीक है। तो याद रखिएगा ये जो है समुद्र के किस एरिया पे सबसे ज्यादा देखने को मिलता प्रभाव, समुद्र के तटीय एरिया पे, ठीक है। तो यहाँ पे आपका समुद्र तटीय भाग करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब दोस्तों हम लोग चलते हैं क्वेश्चन नंबर टेन की ओर। क्वेश्चन नंबर टेन में क्या पूछा गया, ये तो सबको ही जानते हैं, क्लास सिक्स में भी पढ़े हुए हैं कि भूपृष्ठ में सर्वाधिक मात्रा में कौन सा तत्व पाया जाता है। तो कौन सा तत्व होगा दोस्तों, ऑप्शन नंबर आपका थ्री जो होगा यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑक्सीजन, ठीक है। देखिए पृथ्वी की भूपर पट्टी का बात किया दोस्तों, जमीन का, जमीनी हिस्सा का बात किया है, ठीक है। वायुमंडल का यहाँ बात नहीं हुआ है, इस बात को ध्यान रखिएगा। वायुमंडल बोलता तब आप सोचते हैं नाइट्रोजन है, लेकिन यहाँ पे पृथ्वी के भूपर पट्टी का बात कर रहा है, जमीन के स्तर का बात कर रहा है, ठीक है। आप सभी जानते हैं जमीन से जब हम लोग पर्वत की ओर जाते हैं तो धीरे-धीरे ऑक्सीजन का लेवल कम होने लगता है, यानी जमीनी लेवल पे जो है आप जहां पे खड़े हैं वहां पे सबसे ज्यादा क्या है, ऑक्सीजन है, तभी हम जिंदा है। और ऑक्सीजन की मात्रा कितना है दोस्तों, सबसे ज्यादा जमीन पर, जमीनी एरिया पर, धरातल पर जो है हमको क्या मिलता है, ऑक्सीजन मिलता है, वो भी 46.3 सिक्स परसेंट है। इसके बाद सिलिकॉन है, उसके बाद एल्युमिनियम है, उसके बाद आयरन की मात्रा है। इस चीज को याद रखिएगा दोस्तों, वायुमंडल का बात नहीं हो रहा है, यहां बात हो रहा है पृथ्वी के भूत भूपर पट्टी की ओर, यानी जमीनी सतह की ओर, ठीक है। तो यहां पे याद रखिएगा ऑक्सीजन सबसे ज्यादा है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। क्या पूछा गया है ग्यारह नंबर पे, निम्नलिखित में से कौन भूगर्भ की जानकारी का प्रत्यक्ष साधन है? तो भूगर्भ की जानकारी का प्रत्यक्ष साधन जो है आपका है ज्वालामुखी, ठीक है। देखिए भूगर्भ में हलचल होती है, ये तो सब कोई नहीं देख पाते, लेकिन उसका प्रत्यक्ष साधन क्या देख पाते हैं, जहां ज्वालामुखी निकलती है। तो दोस्तों भूगर्भ की संरचना की जानकारी का प्रत्यक्ष जो है स्रोत, डायरेक्ट सोर्स के अंतर्गत उन चीजों को रखते हैं जिनके द्वारा हमें प्रत्यक्ष तौर पर पृथ्वी की आंतरिक संरचना को प्राप्त होता है। जैसे हम लोग खनन से चट्टाने, ज्वालामुखी, ये सब जो है आपका भूगर्भिक संरचना के अंतर्गत जानकारी मिलता है। तो ज्वालामुखी भी इसके अंतर्गत ही आ जाता है। तो ज्वालामुखी भूगर्भिक संरचना की जानकारी का स्रोत है। जैसे लावा के अवशोषण विश्लेषण से वैज्ञानिक को इसके बारे में जानकारी प्राप्त होता है, ठीक है। तो याद रख लीजिएगा इस चीज को। और अगर खनन भी दिया रहता, खनन से प्राप्त चट्टाने, तो भी यहाँ पे वो करेक्ट आंसर होता है, ठीक है। दो एग्जाम्पल मैंने बता दिया। नेक्स्ट क्वेश्चन बारह नंबर में पूछा गया, महाद्वीपीय विस्थापन सिद्धांत 1912 में किसके द्वारा दिया गया था, प्रस्तावित किया गया था। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, याद रखिएगा, ठीक है, क्योंकि इसी से आप लोग जब क्लास इलेवेंथ पे पढ़ रहे हैं तो इसके बारे में बहुत कोई जानते नहीं जानते, तो मैं बता दे रहा हूं क्योंकि इसके अंदर से सवाल पूछे जाएंगे। तो याद रखिएगा महाद्वीपीय विस्थापन सिद्धांत जो है अल्फ्रेड वेगनर के द्वारा दिया गया था, ठीक है। तो ये जो है जर्मन के मौसमविद अल्फ्रेड वेगनर ने महाद्वीपीय विस्थापन का सिद्धांत 1912 में प्रस्तावित किया था। डेट याद रख लीजिएगा, 1912 में प्रस्तावित किया था। इस यह सिद्धांत महाद्वीपीय एवं महासागरों के वितरण से संबंधित था। वेगनर महोदय ने जो है उनका मानना था कि महाद्वीप का प्रवाह होता है, यानी महाद्वीप जो एक जगह स्थिर नहीं रहता है, उसको एक जगह स्थिर ना होकर हर जगह धीरे धीरे खिसकते जाता है। वेगनर के वेगनर के अनुसार कार्बोनिफेरस युग में पृथ्वी के जो सभी महाद्वीप है वो आपस में क्या था, जुड़े थे। आज जो आप देख रहे हैं सात महाद्वीप, वो जो है पहले एक ही महाद्वीप हुआ करता था, एक ही महाद्वीप हुआ करता था, इनके मानना है इनका। कब के युग में? कार्बोनिफेरस के युग में इनका मानना था कि अभी जो हम अलग-अलग महाद्वीप देखते हैं वो आगे जो है बहुत पहले कार्बोनिफेरस युग में एक ही जगह जुड़े हुए थे। और ये जो महाद्वीप, एक ही महाद्वीप का जो इन्होंने बात किया, इसे उन्होंने क्या कहा था, पेंजिया। इसका नाम क्या था दोस्तों, याद रखिएगा, यह भी क्वेश्चन पूछा जाएगा, ठीक है, कि कार्बोनिफेरस युग में जो एक ही महाद्वीप हुआ करता था उसका नाम क्या दिया था इन्होंने, पेंजिया, यानी संपूर्ण पृथ्वी। इसका मतलब ही होता है संपूर्ण पृथ्वी। और ये जो आप देख रहे हैं बाहर की तरफ, ये जो पानी वाला एरिया है, इसको नाम दिया था उन्होंने पेंथलासा। क्या नाम दिया था? पेंथलासा। याद रखिएगा, इस चीज को नोट कर लीजिएगा, ठीक है। तो वेगनर के अनुसार कार्बोनिफेरस युग में पेंजिया जो था, ये जो पेंजिया देख रहे हैं एक विशाल महाद्वीप, इसको जो है एक विशाल महासागर जो है चारों तरफ से घेरा हुआ था, जिसको उन्होंने कहा था पेंथलासा। क्या कहा था? पेंथलासा। और पेंथलासा का अर्थ क्या होता है दोस्तों? जल ही जल। क्या होता है? जल ही जल। अब दोस्तों हम लोग जो है इसको समझ चुके हैं कि क्या सिचुएशन था। अब क्या है, इन्होंने महाद्वीपीय विस्थापन सिद्धांत में क्या कहा कि वेगनर के अनुसार जो है 20 करोड़ वर्ष पहले का 20 करोड़ वर्ष पहले इस बड़े महाद्वीप पेंजिया का विभाजन होना आरंभ होता है। अर्थात पेंजिया जो ये जो देख रहे हैं पेंजिया महाद्वीप, ये दो हिस्सों में बंट गया। ये कितने हिस्सों में बंट गया दोस्तों? दो हिस्सों में बंट गया। एक का नाम था लोरेशिया, एक का नाम था क्या दोस्तों? लॉरेशिया, और एक का नाम था गोंडवाना। जो पेंजिया का एक भाग टूटकर उत्तर की ओर जो प्रवाहित हो गया उसे नाम दिया गया लोरेशिया। इसका नाम दिया गया लोरेशिया, या इसे ही हम लोग कहते हैं अंगारा लैंड। इसे ही किस नाम से जानते हैं? बहुत कोई इसे अंगारा लैंड भी कहते हैं, ठीक है। और पेंजिया का तो दूसरा हिस्सा था दोस्तों दक्षिण की ओर प्रवाहित हो गया, इसको नाम दिया गया क्या? गोंडवाना लैंड। इसी को नाम दिया गया गोंडवाना लैंड, ठीक है। आप जानते हैं भारत का संबंध गोंडवाना लैंड से काफी ज्यादा है, क्योंकि भारत जो है इसी का पहले हिस्सा हुआ करता था, धीरे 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 ऊपर की ओर खिसकते हुआ गया हुआ था, ठीक है, और जाके आगे ऊपर के हिस्से में मिला था। ये एक कहानी है दोस्तों, इसके बारे में भी आप लोगों को बताया गया है। आप दोस्तों आप बोलिएगा कि ये तो दो हिस्से में बढ़ गया, तो जो समुद्र वाला हिस्सा है ये भी दो, दो तरफ में दो हिस्से में हो गया। तो जी हाँ दोस्तों बिल्कुल, और इनका भी इन्होंने नाम दिया था। जब पेंजिया दो हिस्सों में बढ़ गया तो उत्तर की भाग को लोरेशिया, उत्तर के भाग को लोरेशिया और दक्षिण के भाग को गोंडवाना कहलाया। और इन दोनों के बीच जो है एक संकीर्ण महासागर खुला, जिसका इन्होंने नाम दिया था, ये जो महासागर खुला इसका नाम दिया था इन्होंने क्या? तेथिस सागर। क्या नाम दिया था? तेथिस सागर, ठीक है। उत्तर की तरफ लोरेशिया और दक्षिण की तरफ गोंडवाना लैंड को पहले भाग हुआ करता था जिसे पेंजिया कहा जाता था, तब ये टूटकर अलग हो गया और इसके बीच एक सागर बना जिसका नाम वेगनर महोदय ने क्या दिया? टेथिस सागर, ठीक है। इसके बाद लोरेशिया और गोंडवाना धीरे धीरे अनेक हिस्सों में बढ़ गया, जिसे आज जो है आप सात महाद्वीपों के नाम से जानते हैं। वो सात महाद्वीपों के नाम आप नीचे कमेंट करके जरूर बताइएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं दोस्तों। क्या पूछा गया क्वेश्चन में? पूछा गया, आगे देख सकते हैं हम लोग का क्वेश्चन क्या है, क्वेश्चन नंबर यहाँ पे थर्टीन, ठीक है। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व का तो पता चल गया, अल्फ्रेड वेगनर होगा। थर्टीन में पूछा गया कि निम्नलिखित में से कौन सक्रिय ज्वालामुखी का उदाहरण है? तो सक्रिय ज्वालामुखी का उदाहरण पूछा गया दोस्तों, तो यहाँ पे सक्रिय ज्वालामुखी का उदाहरण आपका कौन सा है? वैसे ज्वालामुखी जिनसे लावा, गैस, वाष्प आदि सदैव निकलते रहता उसे हम सक्रिय ज्वालामुखी कहते हैं। वर्तमान समय में दोस्तों याद रखिएगा सक्रिय ज्वालामुखियों की संख्या जो है पाँच सौ है, ठीक है। तो यहाँ पे दोस्तों कुछ सक्रिय ज्वालामुखी के नाम मैं बता रहा हूं, उसके बाद आप आंसर खुद टिक आउट कर लीजिएगा। देखिए इसमें सबसे पहले आता है सिसली, उत्तर में लिपारी द्वीप का जो है स्ट्रोम्बोली ज्वालामुखी, जिसे महासागर का प्रकाश स्तंभ कहा जाता है, ये जो है आपका सक्रिय ज्वालामुखी के अंतर्गत आता है, नोट कर लीजिएगा। इटली का एटना भी जो है सक्रिय ज्वालामुखी के अंतर्गत आता है। इक्वाडोर का कोटापेक्सी ज्वालामुखी जो विश्व का सबसे ऊंचा सक्रिय ज्वालामुखी के रूप में जाना जाता है, नोट कीजिए।
अंटार्कटिका एकमात्र ज्वालामुखी है जो माउंट एवरेस्ट में पाया गया है। दूसरा है जापान का जो है फ्यूजियामा ज्वालामुखी, वो भी एक सक्रिय ज्वालामुखी है। जापान का फ्यूजियामा ज्वालामुखी, ठीक है, वो भी क्या है, एक सक्रिय ज्वालामुखी है। तो सक्रिय ज्वालामुखी में देख सकते हैं जापान का फ्यूजियामा ज्वालामुखी क्या है, सक्रिय ज्वालामुखी है, जितना मैंने बताया उसमें से दिया हुआ है। और, और एक है दोस्तों सक्रिय ज्वालामुखी अंडमान निकोबार का बेरन द्वीप में बेरन ज्वालामुखी, जो कि एक सक्रिय ज्वालामुखी का प्रमुख रूप है, ठीक है। तो यहाँ पे आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा फ्यूजियामा, करेक्ट आंसर होगा, ठीक है, नोट कर लीजिएगा। चलिए नेक्स्ट क्या पूछा गया, रिंग ऑफ फायर किस महासागर में स्थित है? एकदम इजी क्वेश्चन है, जो Geography पढ़े हैं अच्छे से उनको हर एक क्वेश्चन को मालूम होगा। दोस्तों पहले मैंने बताया था इसके बारे में, तो देखिए प्रशांत महासागर में जो है बहुत बड़ा महासागर हम जानते हैं, हम अभी जो महासागर का बात करते हैं उसमें सबसे जो है बड़ा महासागर क्या है, प्रशांत महासागर। और उसी प्रशांत महासागर के चारों तरफ जो है आपका क्या पाया जाता है, रिंग ऑफ फायर जो है पाया जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे आपका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, प्रशांत महासागर जो है बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। देखने में तो शांत होते हैं, जो लोग शांत होते हैं दोस्तों उसको ज्यादा से ज्यादा परेशान किया जाएगा तो उसके अंदर का ज्वाला कभी भी फट सकता है, ठीक है। तो प्रशांत, शांत याद रखिएगा, और शांत लोगों को परेशान करने से उसके अंदर का फायर बाहर निकल जाता है, ठीक है। तो याद रखिएगा इस चीज को। लेकिन उसको क्या करना है, जो अंदर का फायर है उसको सही जगह पे काम लगाना है, एग्जाम के लिए तैयारी अच्छा से करना है, और अपना जो गुस्सा उसको पढ़ाई में निकालिए और उसको क्या कीजिए, एग्जाम में जाकर अच्छा रिजल्ट लाइए। जो आपको गलत बोलते हैं उनको प्रूव करके दिखाइए कि आप क्या कर सकते हैं, आपके बारे में जो गलत धारणा है उसको आप खत्म कीजिए, ठीक है। हालांकि ट्वेल्व में जो है आप लोग का Geography का पूरा जो है सिलेबस कंप्लीट कराने का जिम्मा मैं लेता हूं, ठीक है। एक एक क्वेश्चन को इसी तरह से डिटेल में बताया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया, प्लेट विवर्तनिकी सिद्धांत के अनुसार पृथ्वी का स्थल भाग मुख्यतः कितने प्लेटों में विभक्त है? तो कितने प्लेटों में? ऑप्शन नंबर थ्री बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, सात प्लेटों में जो विभक्त है यहाँ पे हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया, हिमालय पर्वत की उत्पत्ति किस सागर से हुई है? तो हिमालय पर्वत की उत्पत्ति किस सागर से हुई है दोस्तों? टेथिस सागर से हुई है। पहले तो आप जानते हैं भारत नीचे की ओर हिस्सा में था गोंडवाना लैंड का, वो धीरे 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 ऊपर की ओर खिसकते गया और लास्ट में जो है यहाँ पे जब उसका प्रेशर पड़ा तो धीरे धीरे ये जो है जगह क्या हो गया, एक विशालकाय चट्टान का रूप ले लिया, एक पर्वत का रूप ले लिया, जिसे आज हम लोग जानते हैं हिमालय पर्वत के रूप में, ठीक है। तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर क्या होगा, यहाँ पे जो आप जो खाली स्थान देख रहे थे यहाँ पहले क्या हुआ करता था, टेथिस सागर, ठीक है। तो यहाँ पे जो, आ, यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या होगा आपका, टेथिस सागर जो है करेक्ट आंसर हो जाएगा। और हिमालय पर्वत को जो है नवीन पर्वत के रूप में भी जानते हैं, यंग फोल्डेड माउंटेन के नाम से भी जानते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आपका जो है दोस्तों सिक्सटीन का करेक्ट आंसर क्या होगा, टेथिस सागर जो है करेक्ट आंसर होगा, ठीक है। चलिए पूछा क्या गया, चूना पत्थर किस प्रकार के चट्टान का उदाहरण है? तो चूना पत्थर जो है अवसादी चट्टान का उदाहरण है। तो अग्नेय चट्टान की परत दर परत जमने से अवसादी चट्टान बनती है, इसलिए इसको परतदार चट्टान भी कहा जाता है। इन चट्टानों में जीवाश्म पाए जाते हैं जिसमें खनिज तेल भी पाए जाते हैं, ठीक है। अग्नेय चट्टान जो है दोस्तों जानिए, अग्नेय चट्टान जो है इसके छोटे छोटे टुकड़े जब हो जाते हैं तो छोटे छोटे टुकड़े मिलकर ये कई लेयर बन जाता है, कई लेयर बन जाता है और कई लेयर बनेगी और आगे चल के ये जो है आपका क्या, किसका रूप ले लेगी, अवसादी चट्टान का रूप ले लेगी। और इसका जो हर लेयर देख रहे हैं ना दोस्तों, यहाँ पे याद रखिएगा हर लेयर में कुछ ना कुछ धूलकण और कीट आ जाते हैं, फिर वहाँ नष्ट हो जाते हैं और हर लेयर में जो है यहाँ पे जीवाश्म इसलिए पाए जाते हैं। अवसादी चट्टान के अगर उदाहरण की बात करेंगे तो आपका हो गया बलुआ पत्थर, चूना पत्थर, डोलामाइट और लिग्नाइट जो है आपका अवसादी चट्टान के उदाहरण है। इसको नोट कर लीजिएगा। तो दोस्तों यहाँ पे आपका पूछा गया है कि चूना पत्थर किस प्रकार का है, तो चूना पत्थर के बारे में अभी हमने पढ़ा, वो किस प्रकार का चट्टान है, अवसादी चट्टान जो है करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, क्या क्या बताया, बलुआ पत्थर, चूना पत्थर, डोलामाइट और लिग्नाइट जो है आपका अवसादी चट्टान के उदाहरण है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। खनिज तेल मुख्यतः किस प्रकार के चट्टान पर पाया जाता है? तो खनिज तेल जो है मुख्यतः अभी हम लोगों ने डिस्कस किया ना, किस चट्टान पर, अवसादी चट्टान पर, परत दर परत जमा होते जाती है ना। ठीक है, तो यहाँ पे आपका अवसादी चट्टान करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 18 का भी क्या करेक्ट होगा, अवसादी चट्टान जो होगा, अवसादी सेल जो होगा करेक्ट हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया 19 नंबर पे, भूस्खलन किस क्षेत्र में देखने को मिलता है? तो भूस्खलन जो है दोस्तों 19 नंबर का करेक्ट आंसर होगा, भूस्खलन ज्यादातर हमको पर्वतीय क्षेत्रों में देखने को मिलता है। ठीक है, देखते हैं ना बहुत लोग तीर्थ यात्रा के लिए जाते हैं और उस एरिया में जो है बरसात के टाइम में जो है उस एरिया को बंद कर दिया जाता है, फिर भी लोग जाते हैं तो क्या होता है वहाँ पे भूस्खलन ज़्यादा देखने को मिलता है। ठीक है, यानी पर्वतीय क्षेत्र जो है आप उत्तराखंड का एग्जाम्पल देख सकते हैं। ठीक है, वहाँ ज़्यादातर भूस्खलन हाल फिलहाल में देखने को मिला, तो ऑप्शन नंबर वन जो होगा करेक्ट हो जाएगा पर्वतीय क्षेत्र में। ठीक है, पर्वतीय क्षेत्र में किस प्रकार की कृषि की जाती है नीचे कमेंट करके जरूर बताइएगा। क्वेश्चन नंबर जो है यहाँ पे आपका करेक्ट आंसर क्या होगा, यहाँ पे पर्वतीय क्षेत्र हो जाएगा। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 20 का करेक्ट आंसर क्या होना चाहिए दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन अनुक्रमिक क्रमानिक प्रक्रिया है? तो कौन सा है अनुक्रमानिक प्रक्रिया दोस्तों? तो यहाँ पे जो 20 का करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर 4 अपरदन जो है अनुक्रमिक अनुक्रमानिक जो है प्रक्रिया के अंतर्गत आता है। 21 नंबर क्वेश्चन दोस्तों एकदम इजी क्वेश्चन में पूछा गया, वायुमंडल का के कुल द्रव्यमान का निन्यानवे प्रतिशत गैस पृथ्वी की सतह से कितने किलोमीटर की ऊंचाई पर पाई जाती है? तो वायु वायुमंडल के निन्यानवे प्रतिशत भाग पर जो है नाइट्रोजन 78% और ऑक्सीजन गैस का 21% विस्तार है। यद्यपि वायुमंडल का विस्तार 10,000 किलोमीटर की ऊंचाई तक मिलता है। कहां तक मिलता है? 10,000 किलोमीटर की ऊंचाई तक मिलता है, परंतु वायुमंडल का निन्यानवे प्रतिशत भाग सिर्फ 32 किलोमीटर तक ही सीमित है। यानी इसका जो है वायुमंडल का अगर बात करें इसका विस्तार 10,000 किलोमीटर तक है, लेकिन मुख्य गैस से अगर कहें तो आपका याद रखिएगा 32 किलोमीटर तक ही जो है आपका सीमित है। इसको आंसर को आप लोग याद रखिएगा इस चीज़ को। ठीक है, बहुत सारे चीज़ें बातें करनी थी लेकिन समय कम है, तो जो इंपॉर्टेंट फैक्ट्स है हम लोग उसी का केवल बात करेंगे। 22 नंबर पूछा गया है कि वायुयान सामान्यतः किस मंडल पर गमन करती है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, क्लास 8 में आपने पढ़ा हुआ है। इसे जो है वायुमंडल जो है में कहाँ किस परत पर जो है समताप मंडल में, किस मंडल में, समताप मंडल में। इस मंडल का औसत जो है ऊंचाई 18 से 20 किलोमीटर होता है। इसका ऊंचाई कहाँ से स्टार्ट होता है, 18 से 20 किलोमीटर। सबसे नीचे वाली परत होती है क्षोभ मंडल, जहाँ पे वायुमंडल और भारी गैस, भारी गैसों का हलचल होते रहता है, जिसके वजह से जो वायुमंडल में उड़ाने वाले जो हवाई जहाज है वो मौसम साफ देख के जो है यहाँ पे जो मौसम जो होती है समताप मंडल वहाँ साफ होती है, जिसके कारण ही जो वायुयान जो उड़ता है वो लोग चालक जो है कहाँ पे इसको उड़ाना पसंद करते हैं, समताप मंडल में उड़ाना पसंद करते हैं, क्योंकि यह मंडल जो है मौसमी वायुमंडल के हलचल से मुक्त होता है, इसलिए वायुयान चालक जो है यहाँ पे वायुयान उड़ाना पसंद करते हैं। इसका आंसर हो जाएगा आपका समताप मंडल, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया, देखिए उसी से आपका पूछा गया कि क्षोभ मंडल में धरातल की कितनी ऊंचाई पर एक डिग्री सेंटीग्रेड तापमान में गिरावट होती है। तो दोस्तों याद रखिएगा तेईस में तेईस का आंसर हो जाएगा आपका यहाँ पे एक सौ पैंसठ मीटर, ठीक है। क्षोभ मंडल में मौसमी संबंधी घटनाएं घटती हैं। हमने क्या कहा कि मौसमी हलचल के चलते जो है वायुयान चालक क्या करता है, आपका समताप मंडल में उड़ाती है। तो वायुमंडल में जो है यहाँ पे आपका हलचल कहाँ देखने मिलता है, मौसमी संबंधी हलचल आपका क्षोभ मंडल में देखने को मिलता है, और जिसका औसत ऊंचाई का बात करें तो एक सौ पैंसठ मीटर है। क्षोभ मंडल में सामान्यतः प्रति एक सौ पैंसठ मीटर, मीटर की ऊंचाई जैसे जैसे आप जाइएगा एक डिग्री तापमान जो है घटता जाता है तथा प्रत्येक किलोमीटर की ऊंचाई पर तापमान 6.5 डिग्री सेल्सियस की कमी होती है। इसे ही जो है सामान्य ताप पतन दर यानी नॉर्मल लैप्स रेट भी कहा जाता है, इसको याद रखिएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया 24 नंबर पे हम लोग चलते हैं। 24 नंबर पे पूछा गया कि निम्नलिखित में से कौन सा गैस वायुमंडल में, देखिए यहाँ वायुमंडल लिखा, जब वायुमंडल लिखेगा कौन सा गैस अधिक है तो आपका नाइट्रोजन होगा जो कि है 78% और ऑक्सीजन 21% है, बाकी गैसें जो है जितने रिमेनिंग बच गया 1% में उस पर आ जाएगा, ठीक है। तो सबसे अधिक वायुमंडल में नाइट्रोजन गैस पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया वह वायुमंडलीय परत जो मानव जीवन के लिए सबसे अधिक महत्वपूर्ण है, तो एकदम इजी क्वेश्चन है दोस्तों। यहाँ पे आपका क्या हो जाएगा, जहाँ पे सबसे अधिक जो है मौसमी हलचल देखने को मिलता है तो यहाँ पे क्षोभ मंडल जो है करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया किस मंडल में मौसम संबंधी घटनाएं घटती है, तो देखिए ये जो 26 पूछा गया किस मंडल में मौसम संबंधी, क्षोभ मंडल में, तभी ना समताप मंडल में वायुयान चालक जो है हवाई जहाज को ले जाती है कि वहाँ पे कोई वायुमंडलीय गतिविधियाँ उतना नहीं होती है, आपका मौसमी गतिविधि नहीं होती है, साफ रहता है, इसलिए वहाँ पे उड़ाते हैं। तो यहाँ पे आपका क्षोभ मंडल करेक्ट आंसर होगा। लेकिन इसके बाद वाला थोड़ा सा याद रखिएगा दोस्तों, किस मंडल में रेडियो तरंगे जो है वापस लौटती है, तो रखिए याद रखिएगा इसको कहते हैं बाह्य मंडल, यानी आपका यहाँ पे आयन मंडल जो है करेक्ट आंसर हो जाएगा। आयन मंडल की औसत ऊंचाई का बात करें तो 80 से 640 किलोमीटर की ऊंचाई होती है। इसमें विद्युत आवेशित कणों की अधिकता होती है एवं ऊंचाई के साथ साथ तापमान बढ़ने लगता है। वायुमंडल की इस परत को विभिन्न आवृत्ति की रेडियो तरंग में परावर्तित होती है। और आयन मंडल जो है किसके लिए आवश्यक है, संचार के लिए। आज जो घर में हम लोग एक दूसरे से बात कर पा रहे हैं या आप जो यूट्यूब पे ये चैनल देख पा रहे हैं, ये किसके कारण संभव हो पा रहा है, वायुमंडल में जो आपका संचार के लिए रेडियो तरंगे है वो इसको मदद कर रही है, ठीक है। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं।
अट्ठाईस नंबर पसंद आ रहा है कि नहीं दोस्तों, सेशन नीचे कमेंट करके बताइएगा। अट्ठाईस नंबर में पूछा गया वायुमंडल में मौजूद जल वाष्प की वास्तविक मात्रा को क्या कहा जाता है? तो यहाँ पे जो करेक्ट आंसर हो जाएगा निरपेक्ष जो है आर्द्रता कहा जाता है। उनतीस नंबर देख सकते हो दोस्तों क्या पूछा गया, उनतीस नंबर का जो है घूम कोहरा कहाँ बनता है? तो घूम कोहरा कहाँ बनता है दोस्तों, पच्छाद बादल में बनता है। इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। कौन सा बादल पे बनता है, यहाँ पे जो आपका सॉरी यहाँ पे उनतीस नंबर में पूछा गया है कि घूम कोहरा कहाँ बनता है? तो घूम कोहरा कहाँ बनता है दोस्तों, आपका ऑप्शन जो है यहाँ पे देख सकते हैं मैदानी क्षेत्र में जो है घूम कोहरा देखने को मिलता है। कोहरा आप लोग देखते हैं ना मैदानी क्षेत्र पे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया कि तीस नंबर वाला क्वेश्चन जो पूछा गया, बादल में सबसे अधिक ऊंचाई पर बनते हैं उसको क्या कहते हैं, आपका पच्छाद बादल के नाम से जानते हैं। संवहनीय वर्षा जो है मुख्यतः किस क्षेत्र में होती है? तो संवहनीय वर्षा जो है दोस्तों आपको आ, किस मुख्य क्षेत्र में देखने को मिलती है? तो यहाँ पे 31 जो है इसका करेक्ट आंसर क्या होना चाहिए, आप लोग जो है नीचे कमेंट करके इसका आंसर बताइएगा, ठीक है। यहाँ पे पूछा गया है संवहनीय वर्षा मुख्यतः किस क्षेत्र में होती है, इसका आंसर सबको ही नीचे कमेंट करके बता सकते हैं, ठीक है। जल्दी इसका आंसर कमेंट करके बताइए। 31 का जो है करेक्ट आंसर क्या होगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं, जिनका सही होगा उसे लाइक किया जाएगा। 32 का जो है पूछा गया मानव के लिए वायुमंडल का सबसे महत्वपूर्ण घटक कौन सा है? तो कौन सा है दोस्तों, ऑक्सीजन। बिल्कुल ऑक्सीजन नहीं रहेगा तो हम भी नहीं रहेंगे, ठीक है। चलिए, और ऑक्सीजन से ही मिलकर तो सारा चीज़ें बनती है ना, जल भी अगर बनती है तो एच टू ओ होती है उसका रासायनिक सूत्र, जिसमें ऑक्सीजन की एक महत्वपूर्ण भूमिका होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया निम्नलिखित में से वह कौन सी प्रक्रिया है जिसके द्वारा जल द्रव से गैस में बदलता है? तो जल द्रव से गैस में बदलता है उसको हम क्या कहते हैं, वाष्पीकरण कहते हैं। वाष्पी वाष्पीकरण वह प्रक्रिया होता है जिसके द्वारा जल द्रव से गैसीय अवस्था में परिवर्तित होता है, और वाष्पीकरण ही इसका मुख्य कारण क्या है, वाष्पीकरण का ताप है। वाष्पीकरण का मुख्य कारण क्या है, ताप है। इसके बाद दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन देख सकते हैं क्या पूछा गया है कि चक्रवातीय वर्षा सामान्यतः किस क्षेत्र में अधिक होती है? तो चक्रवातीय जो है आपका वर्षा सामान्यतः किस क्षेत्र पे होती है, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर आपका फोर तटीय क्षेत्र में, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया 35 पे, भूमध्य सागरीय वर्षा की सामान्यतः होती है। तो भूमध्य सागरीय जो है वर्षा सामान्यतः क्या होती है दोस्तों, याद रखिएगा 10 डिग्री से 30 डिग्री उत्तरी तथा दक्षिणी ध्रुवों के अक्षांशों के बीच, ठीक है। तो आप जानते हैं यहाँ पे जीरो डिग्री पे जो है आपका क्या रहता है, विषुवत रेखा होती है, और उसके बाद जो है यहाँ पे आप सभी सारे चीज़ें जानते हैं, तो याद रखिएगा option number two correct answer हो जाएगा। इसके बाद दोस्तों 37 नंबर पे क्या पूछा गया देख सकते हैं, जैव विविधता संरक्षण में किसके लिए महत्वपूर्ण है? तो जैव विविधता संरक्षण से संबंधित सवाल पूछा गया है, तो इसका आंसर भी जो है आप लोग नीचे कमेंट करके बताइएगा। यहाँ पे एकदम इजी क्वेश्चन है, थोड़ा सा दिमाग लगाइएगा, आपका करेक्ट आंसर आपको मिल जाएगा। 38 पे क्या पूछा गया है, भारत में वन्य जीव सुरक्षा अधिनियम कब पारित किया गया? तो देखिए वन्य जीव सुरक्षा अधिनियम पूछा गया तो 1972 जो होगा करेक्ट होगा, लेकिन इससे संबंधित और भी सवाल पूछे जाते हैं। क्या क्या कि वन संरक्षण अधिनियम कब पारित किया गया, तो 1981 होता तब आंसर। अगर पूछा जाता बाघ संरक्षण अधिनियम कब पारित किया गया तो होता 1973 होगा। अगर आपसे पूछा जाता केवल बोलता कि वन अधिनियम कब लाया गया तो 1980 होता। और सबसे इंपॉर्टेंट पर्यावरण संरक्षण अधिनियम कब लाया गया तो 1986 को लाया गया। ये सब आप नोट कर लीजिएगा, एक बार सुन लीजिएगा अच्छे से दोबारा, ठीक है। 39 में पूछा गया, इजी क्वेश्चन है, जिन क्षेत्रों में प्रजातीय विविधता अधिक होती है उस क्षेत्र वाले लोगों को, विविधता वाले लोगों को क्या कहते हैं दोस्तों? तो यहाँ पे आपका क्या हो जाएगा, उस क्षेत्र वाल, उस क्षेत्र, उस विविधता वाले क्षेत्र को क्या कहते हैं, तो उस क्षेत्र वाले के लोगों को क्या कहते हैं, हॉटस्पॉट जो है उस क्षेत्र को कहा जाता है, हॉटस्पॉट एरिया कहा जाता है। 40 नंबर क्वेश्चन एकदम इजी क्वेश्चन है और ये क्वेश्चन सबको जानना जरूरी है, क्लास 10 में भी आपने पढ़ा है। रियो डी जेनेरियो पृथ्वी सम्मेलन कब हुआ? Geography का फेवरेट क्वेश्चन है दोस्तों, तो याद रखिएगा 1992 में हुआ था। कहाँ हुआ था दोस्तों? याद है आपको, रियो डी जेनेरियो में होता है, जो कहाँ है? ब्राजील में है। तो पर्यावरण में प्रदूषण की कारण पूरी पृथ्वी जो है प्रदूषित हो रही थी। वैज्ञानिकों और विशेषज्ञों का मानना था अगर यह स्थिति बनी रही तो इसमें गंभीर परिणाम हो सकते हैं, जिसमें पृथ्वी पर प्राणियों और वृक्षों का बने रहना कठिन होगा। इस प्रकार भविष्य में खतरे को देखते हुए 1992 ब्राजील के रियो डी जेनेरियो शहर में विश्व के 172 देश से अधिक देशों इसमें शामिल हुआ था। पृथ्वी सम्मेलन का यहाँ पे आयोजन किया गया था, ठीक है, अर्थ समिट के नाम से हम लोग जिसे जानते हैं, ठीक है। तो दोस्तों इस तरह से आप लोग का 40 वीवीआई क्वेश्चन करवा दिया गया। 40 नहीं अधिक ही होगा, क्योंकि एक क्वेश्चन में मैंने 3-4 क्वेश्चन आप लोग को बता दिया डिटेल के साथ, ठीक है। तो आशा करते हैं दोस्तों आप लोग को ये सेशन पसंद आया होगा। पसंद आया तो बिल्कुल लाइक शेयर एंड कमेंट कीजिएगा। अगर आप लोग का प्यार और सपोर्ट ज्यादा मिला तो नेक्स्ट भी जो है आप लोग का पार्ट आएगा Geography का, ठीक है। याद रखिएगा कि परिंदों को मंजिल मिलेगी यकीन उनके पर बोलते हैं, अक्सर वो लोग खामोश रहते हैं जिंदगी में जिनके हुनर बोलते हैं। तो अपना हुनर को दिखाइए, मेहनत कीजिए दिन रात और एग्जाम में अच्छा रिजल्ट लाइए, ठीक है। तो इसी के साथ दोस्तों इस वीडियो को यहीं पे समाप्त करते हैं। जल्दी जल्दी आप लोग अपना वीडियो को जो है शेयर कर दीजिए ताकि मुझे मोटिवेशन मिले और मैं आप लोगों को लिए और भी बेहतरीन वीडियोस लेके आऊं। दोस्तों आप लोग जो है जो जो क्वेश्चंस चाहिए होगा, चाहे आपका हिस्ट्री हो, पॉलिटिकल साइंस हो, इकोनॉमिक्स हो, आप लोग जो चैनल पर विजिट करते रहिएगा। नोटिफिकेशन नहीं जा रहा है कोई बात नहीं, Telegram Channel पर भी विजिट कीजिएगा और यहाँ पे वीडियो सेक्शन में भी जाके देख लीजिएगा। पॉलिटिकल साइंस का जो वीडियो है अनिमेश सर डाले हुए हैं, आप लोग को 100 से अधिक क्वेश्चन उसमें देखने को मिलेगा, तो आप लोग जाके जरूर विजिट कर लीजिएगा। हिस्ट्री का भी डाल दिया गया है और इकोनॉमिक्स का भी लगातार डाला जा रहा है, ठीक है। तो चलिए दोस्तों आप लोग जाके एक बार विजिट कर लीजिए। आज रात भर अच्छे से तैयारी कीजिए, कल एग्जाम है और आप लोग का 19 तारीख वाला जो एग्जाम था वो पोस्टपोन कर दिया गया, वो 20 तारीख को होगा, टेंशन नहीं है, उसका भी तैयारी आप लोग को कराया जाएगा, ठीक है। तो मिलते हैं एक नए वीडियो में, तब तक के लिए दोस्तों धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।